तो चलिए देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है, कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। कौन सी ऐसी धातु है जिसे डालने पर, जल में डालने पर वो तैरने लगता है? तो हमारा ऑप्शन, चार ऑप्शन दिया गया है, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम या निकेल। तो इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा बताइए कौन सा हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा कैल्शियम। ठीक है, कैल्शियम जो है ये जल में डालने पर वह तैरने लगता है। ठीक है, और हम बात करें कि कैल्शियम का संकेत क्या होता है, तो कैल्शियम का संकेत Ca होता है। ठीक है, कैल्शियम का संकेत Ca होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। धातु के ऑक्साइड हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर कौन सा उत्पाद बनाता है? ठीक है, धातुओं के ऑक्साइड जो होता है वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर कौन सा उत्पाद बनाता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धातु के क्लोराइड प्लस जल। ठीक है, धातु के क्लोराइड प्लस जल जो है ये उत्पाद बनाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। इनमें कौन सी अधातु चमकीला है? ये हमारा चार ऑप्शन दिया गया है, सल्फर, कार्बन, आयोडीन, ब्रोमीन। तो बताइए इनमें से कौन सी धातु जो है वो चमकीला होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रोमीन। ठीक है, इसका राइट आंसर ब्रोमीन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि यह उष्मा का क्या होता है? कुचालक होता है, अर्धचालक होता है, सुचालक होता है या चालक और कुचालक दोनों होता है? तो बताइए धातु के जो बर्तन में है खाना बनाया जाता है, क्यों बनाया जाता है? क्योंकि यह उष्मा का क्या होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह उष्मा का सुचालक होता है। ठीक है, option number C is right. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कैल्शियम व मैग्नीशियम धातु जल पर तैरने लगते हैं क्योंकि उसके सतह पर एक गैस चिपक जाता है, वह गैस कौन सा हो सकता है? तो बताइए hydrogen gas, oxygen gas, nitrogen gas या कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन गैस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करती है? तो इनमें से चार ऑप्शन दिया गया है, सोना, लेड, सिल्वर और पोटेशियम। ये जो है जल के साथ अभिक्रिया करती है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पोटेशियम। ठीक है, पोटेशियम जो है ये पी जो है पीटी, ये पोटेशियम है और यह जल के साथ अभिक्रिया करती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? यहाँ पे देखिए धातु की बात कर रहा है, कौन सी धातु जो है वो द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो बताइए, ऑप्शन है सिलिकॉन, चांदी, लोहा और मरकरी। तो इनमें से कौन सी धातु है जो कि द्रव अवस्था में पाया जाता है? बताइए राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मरकरी। ठीक है, मरकरी जो है या पारा भी बोल सकते हैं इसको, पारा। ठीक है, ये जो है कमरे के ताप पर धातु जो है यह द्रव अवस्था में पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब आपको बताना है कि अधातु जो है, कौन सी अधातु जो है वह द्रव अवस्था में पाया जाता है, कौन सी अधातु जो है वो द्रव अवस्था में पाया जाता है। तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं वो कौन सी अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिल्वर और गोल्ड धातु का परिष्कर्षण किस विधि द्वारा किया जाता है? देखिए यहाँ पे सिल्वर और गोल्ड, सिल्वर जो होता है एल्युमिनियम जिसको बोलते हैं, ठीक है, इसकी संकेत एल होता है, और गोल्ड, ठीक है, गोल्ड मतलब सोना, जिसका <clears throat> गोल्ड मतलब सोना धातु का परिष्कर्षण किस विधि द्वारा किया जाता है? तो इसका जो शुद्धिकरण किया जाता है, या बोल सकते हैं किस प्रकार से इसका शुद्धिकरण किया जाता है, तो कौन सी विधि ये किया जाता है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा बताइए कौन सा? पहला जो है यहाँ पे विद्युत अपघटन है, चुनकर या चुंबक द्वारा या अपचयन द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बताइए इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्युत अपघटन द्वारा। ठीक है, सिल्वर और गोल्ड सोना को जो है इस धातु का निष्कर्षण किस विधि द्वारा किया जाता है? तो विद्युत अपघटन विधि द्वारा किया जाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सक्रियता श्रेणी के नीचे आने वाले धातुओं का निष्कर्षण कैसे किया जा सकता है? तो सक्रियता श्रेणी के नीचे आने वाले धातुओं का निष्कर्षण कैसे किया जाता है? तो बताइए, चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा धातु के ऑक्साइड को केवल गर्म करके जो है इसका सक्रियता श्रेणी के नीचे आने वाले धातुओं का निष्कर्षण किया जा सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है सक्रियता श्रेणी के मध्य में स्थित धातुओं का निष्कर्षण किया जा सकता है। तो सक्रियता श्रेणी के मध्य में जो है स्थित धातुओं का निष्कर्षण किया जा सकता है। तो बताइए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा धातुओं के ऑक्साइड में बदल कर कार्बन द्वारा अपचयन करने पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? जी हाँ दोस्तों, अभी मैंने ऊपर वाला क्वेश्चन जो बताया था धातु के बारे में, यहाँ पे फिर से पूछ दिया अधातु के बारे में, ठीक है, जो मैंने अभी आपको ऊपर में बताया, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है, तो बताइए। यहाँ पे ऑप्शन दिया है ब्रोमीन, पारा, तांबा और एल्युमिनियम, ठीक है। यहाँ पे अधातु है जो कि मैंने आपसे अभी ऊपर में पूछा, तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो बताइए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रोमीन हो जाएगा, ठीक है। ये जो है वो धातु है, ब्रोमीन जो है इसका संकेत होता है बी आर, ठीक है। और यह अधातु जो है कमरे के ताप पर क्या होता है, द्रव अवस्था में पाया जाता है। दोस्तों इसके पहले मैंने बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पे अपलोड किए हैं, अगर दोस्तों आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूं, वहां से जाके आप हमारे वीडियो को देख लें। चलिए दोस्तों next video sorry next question देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलेय है, यह तत्व क्या हो सकता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, कैल्शियम, कार्बन, सिलिकॉन या लोहा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, इसका राइट आंसर कैल्शियम हो जाएगा, ठीक है, जिस, जिसका संकेत सी ए होता है, मैंने आपको ऊपर में बता दिया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। शुद्ध रूप में धातु की सतह चमकदार है, यह धातु के किस गुणधर्म को प्रदर्शित करता है? तो बताइए शुद्ध रूप में जो है धातु की सतह चमकदार होती है, यह धातु के किस गुणधर्म को प्रदर्शित करता है? तो यहाँ पे धात्विक चमक, आघातवर्धीयता और धातु की चालकता और धातु की सक्रियता है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो धात्विक चमक हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पारद है तो इसे क्या कहते हैं? अगर किसी मिश्र धातु में जो है एक धातु पारद है तो बताइए इसे क्या कहेंगे? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमलगम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। लोहा निम्न में से किस धातु को उसके लवण से विस्थापित कर सकता है? ठीक है, लोहा जो है यह किस धातु को उसके लवण से विस्थापित मतलब हटा सकता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर, ठीक है। इसका अगर संकेत की बात करें तो सी लिखते हैं, सी you copper, ठीक है, तांबा को बोलते हैं कॉपर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। पीतल है, तो बताइए पीतल है क्या है? पीतल धातु है या अधातु है या मिश्र धातु है या उपधातु है?
तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पीतल जो है एक मिश्र धातु है, ठीक है, पीतल जो है एक मिश्र धातु है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कह रहा है सल्फर के अयस्क के नाम क्या हो सकते हैं? तो सल्फर के अयस्क का क्या क्या नाम हो सकता है? पहला ऑप्शन है सल्फाइड, दूसरा हाइड्रोजन सल्फाइड, तीसरा फेरस सल्फाइड, चौथा कॉपर सल्फेट। तो इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तो इनमें से राइट आंसर जो हो जाएगा वो सल्फाइड हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इस्पात में कितना प्रतिशत कार्बन है? जी हाँ, इस्पात में जो है कितना प्रतिशत कार्बन पाया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है हमारा तीन परसेंट, दूसरा चार परसेंट, तीसरा पाँच परसेंट और चौथा दो परसेंट दिया है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो टू परसेंट हो जाएगा, ठीक है, option number D is right. चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में से कॉपर के अयस्क कौन हो सकते हैं? जी हाँ, कॉपर जो अभी मैंने बताया सी यू, इसका संकेत होता है कॉपर का, तो इसका कौन सा अयस्क कौन हो सकते हैं? पहला हमारा है क्यूप्राइट, ठीक है, दूसरा हमारा बॉक्साइट, तीसरा सिनेबार और चौथा कैलामाइन है। तो बताइए कॉपर के अयस्क क्या हो सकते हैं इनमें से? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्यूप्राइट, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, कह रहा है निम्न में कौन अधातु विद्युत का सुचालक है। तो देखिए यहाँ पे अधातु की बात कर रहा है, कौन सी अधातु जो है विद्युत का सुचालक है। तो सुचालक है तो इसका देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है ग्रेफाइट, कॉपर, हीरा या सल्फर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ऑप्शन ए ग्रेफाइट, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे अधातु की बात कर रहा था, इसीलिए ये ग्रेफाइट जो है ये अधातु है। जैसे कि हमारे पेंसिल में जो है पेंसिल का नोक जो होता है वो ग्रेफाइट, पेंसिल में ग्रेफाइट का ही प्रयोग किया जाता है और वे विद्युत के सुचालक होते हैं और अधातु होते हैं ग्रेफाइट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कह रहा है आयनिक यौगिक के गलनांक एवं क्वथनांक। तो बताइए आयनिक यौगिक के जो गलनांक एवं क्वथनांक होते हैं वो क्या होते हैं? क्या ऑप्शन दिया है उच्च होते हैं, निम्न होते हैं, ना तो उच्च होते हैं ना निम्न होते हैं, अर्थात सामान्य होते हैं। और ऑप्शन डी जो है सभी कथन सत्य है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो होता है वो आयनिक यौगिक के गलनांक जो होते हैं वो हमेशा उच्च होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है। ग्रेफाइट कार्बन का एक अपर रूप है। तो ग्रेफाइट जो है ये कार्बन का एक अपर रूप है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या होता है? मुलायम होता है, ठीक है। ग्रेफाइट कार्बन का एक अपर रूप है, मुलायम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आभूषण बनाने वाला सोना होता है, जो आभूषण बनाते हैं वह सोना क्या होता है, कैसा होता है? तो बताइए, आभूषण बनाने वाला सोना जो होता है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो 22 कैरेट का होता है, ठीक है। आभूषण जो है शुद्ध सोना की बात करें तो शुद्ध सोना जो होता है वो बताइए आप कितने कैरेट का होता है। लेकिन यहाँ पे पूछा गया आभूषण बनाने वाला सोना, तो आभूषण बनाने वाला सोना जो होता है वो 22 कैरेट का होता है और दो कैरेट जो होता है उसमें कोई अन्य पदार्थ मिलाया जाता है, ठीक है। तो आभूषण बनाने वाला सोना बाईस कैरेट का होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इनमें से जो है किस धातु को केरोसिन में डुबाकर रखा जाता है? देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, सोडियम, मैग्नीशियम, जिंक और मोलिब्डेनम। तो बताइए यहाँ पे जो है किस धातु को केरोसिन तेल में हम डुबाकर रखते हैं? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोडियम, ठीक है। सोडियम को जो है दोस्तों हम केरोसिन तेल में डुबाकर रखते हैं, ठीक है। और इसका संकेत क्या होता है सोडियम का? तो सोडियम का संकेत होता है Na, ठीक है। सोडियम का संकेत होता है Na। और परमाणु संख्या की बात करें तो ग्यारह होता है और परमाणु द्रव्यमान की बात करें तो तेईस पॉइंट कुछ होता है, ठीक है, तेईस के करीब होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, निम्न में कौन और धातु पानी में डुबा कर रखी जाती है? यहाँ पे कौन सा धातु है जिसे हम पानी में डुबा कर रखते हैं और धातु, ठीक है। पहला क्या था कि धातु जो है केरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं, लेकिन यहाँ पे पूछा है कि और धातु को पानी में डुबा कर रखा जाता है। तो बताइए श्वेत फास्फोरस, लाल फास्फोरस, सल्फर या आयोडीन को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो श्वेत फास्फोरस को, ठीक है। श्वेत फास्फोरस को जो है हम पानी में डुबाकर रखते हैं, श्वेत फास्फोरस को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। ताम्र एवं टीन के मिश्रण को क्या कहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ताम्र एवं मतलब तांबा और टीन के मिश्रण को क्या बोला जाता है? पीतल, कांसा, सोल्डर या ड्यूरालामिन का बोला जाता है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसे कांसा बोलते हैं, ठीक है। तांबा और टीन को जब हम मिला देंगे तो कांसा का निर्माण होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ब्रोमीन अधातु की अवस्था होती है, तो ब्रोमीन जो है ये अधातु है, ठीक है। उसकी अवस्था कैसी होती है? वो ठोस होता है, गैस होता है या द्रव होता है या इनमें से कोई नहीं। तो मैंने अभी ऊपर वाला क्वेश्चन मैंने बताया था, जस्ट ऊपर में मैंने बताया था दोस्तों की ब्रोमीन जो है वो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है। तो ब्रोमीन जो है वो धातु है या इसकी अवस्था कैसी होती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका right answer option number C, द्रव अवस्था में पाई जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कह रहा है स्कूल की घंटी धातु की बनी होती है क्योंकि यह, बताइए स्कूल की जो घंटी होती है दोस्तों आपको पता है कि स्कूल में घंटी बजाई जाती है, ठीक है, तो स्कूल की जो घंटी होती है धातु, वो किस धातु की बनी होती है क्योंकि यह जो है क्या होता है? ऑप्शन दिया है सोनोरस, चालक, तन्य या आघातवर्धी है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्कूल की घंटी धातु की बनी होती है क्योंकि यह राइट आंसर सोनोरस है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सीसा और टीन की मिश्र धातु को क्या कहते हैं? सीसा और टीन की मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो बताइए, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, सोल्डर, स्टील, गनमेटल या उपधातु। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो सोल्डर कहते हैं। ठीक है, सीसा और टीन, सीसा और टीन को जब हम मिलाते हैं तो एक मिश्र धातु क्या बनता है? सोल्डर बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या करा है, निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये अक्सर पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पे 2004 में भी पूछा गया था। ठीक है, तो कौन सी धातु है जिसे हम चाकू से काट सकते हैं? ठीक है, धातु की बात कर रहा है तो बताइए लिथियम, कैल्शियम, कॉपर या आयरन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लिथियम। ठीक है, इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो लिथियम। लिथियम को जो है हम आसानी से चाकू से काट सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। जिस तार से आपके घर तक बिजली पहुंचती है किन चीज़ों की परत चढ़ी होती है? तो दोस्तों जैसे कि आप तार देख रहे होते हैं, आपके आसपास में तार होते हैं, आपके घर में जो है वो बिजली के काम में जो है तार का प्रयोग किया जाता है, तो वो तार जो है उस पर किस चीज़ की परत चढ़ी होती है? ठीक है, तो बताइए इसका राइट आंसर जो है, देखिए यहाँ पे दिया गया है चार ऑप्शन, एक sodium chloride, copper chloride, polyvinyl chloride और मैग्नीशियम, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों बिजली के के लिए जो है तार के रूप में जो है वो किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो वो पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो प्लास्टिक लगा रहता है उसे पॉलीविनाइल क्लोराइड भी बोला जाता है। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए। और अगर आपने हमारे पहले वाला वीडियो को नहीं देखा है, साइंस का टॉप क्वेश्चंस जो मैंने वीडियो अपलोड किया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज यहीं तक रहने दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए बाय बाय।